कहता है point charge Q lie perpendicular bisector of electric dipole. अगर आप डाइपोल पढ़े होगे तो डाइपोल का फील्ड कैसा होता है, ये कहा है डाइपोल प्लस वाला और ये माइनस वाला, है ना। सबसे सुंदर आ, सबसे अच्छी वाली जो डाइपोल होते हैं इसमें एक प्लस और एक minus, equal and opposite charges का एक पेयर होता है और ये डिस्टेंस ए पर है, तो इनके इसकी वजह से फील्ड बनता है, है ना। इस स्पेस में फील्ड बना होगा दोनों की वजह से। तो बेसिकली हम जो है वो बात जो कर रहा वो इक्वेटोरियल लाइन पे बात कर रहा है। इक्वेटोरियल लाइन वह लाइन जो सेंटर से पास होती है और ए के परपेंडिकुलर है। तो charge Q from the dipole, if the distance of the charge Q from the dipole are are much larger than the electric field at Q proportional to, अगर मैं a point charge Q lie at the perpendicular bisector of dipole, यहाँ पे एक चार्ज Q रखता हूं तो यहाँ पर फील्ड किसके प्रोपोर्शनल होगा, ये डिस्टेंस R है। और ये भी बताया जा रहा है, कंडीशन दिया हुआ देखो कि the dipole R is much larger than the size of dipole, मतलब स्मॉल डाइपोल है, R is very very greater than A, मतलब स्मॉल डाइपोल है, स्मॉल डाइपोल है। ये वाली सिचुएशन क्रिएट हो जाएगी मेरे प्यारे बच्चों। तो अब कहता है कि इसमें फील्ड किसके प्रोपोर्शनल है, तो आप पढ़ के आए होगे कि अगर स्मॉल डाइपोल नहीं है तो यहाँ पर जो फील्ड की वैल्यू होती है इक्वेटोरियल लाइन पे वो होती है K P X square plus A square की power three by two, where X मतलब यहाँ पे आर, ये वाली डिस्टेंस are, are का square. This is the field at the equatorial line of the dipole. इस लाइन पर फील्ड, नेट फील्ड है, ध्यान देना नेट फील्ड है, हमेशा याद रखना कि ये इस पॉइंट पर नेट फील्ड है जो कि डाइपोल से एक सौ अस्सी डिग्री पर अलाइनमेंट होती है, मतलब dipole moment इधर है तो अभी नेट फील्ड इधर होगा। तो ये तो हमें याद रखना है कि जो यहाँ पे नेट फील्ड है वो इधर है और उसकी मैग्नीट्यूड इतनी है। अब इसमें अपना कंडीशन लगाओ, कंपेयर करो, क्या कंपेयर करोगे, ये जो आर डिस्टेंस है very very greater than A, मतलब ए बहुत ही छोटा है, ए आर के कंपेयर में बहुत ही छोटा है। जैसे मान लो एक आदमी है मिस्टर आ, मिस्टर आ, जो है आ, मिस्टर ये एक्स है, और एक आदमी जिसके पास मान लो कोई एक रुपया है और वो अपने आप को कंपेयर कर रहा है बिल गेट्स से जिसके पास बिलियंस ऑफ डॉलर है, ठीक है। तो जब ये अपने आप को बिल गेट्स से कंपेयर करेगा कि मैं एक रुपया लेके बिल गेट्स के कंपेयर में कितना अमीर हूँ, तो इसको पता चलेगा कि मैं अप्रोच टू जीरो हूँ बिल गेट्स के सामने, तो मैं जीरो के बराबर हूँ। तो ए बहुत ही छोटा है, तो जो छोटा है अप्रोच टू जीरो है, तो ये तभी है जब कंपेयर कर रहा है। अगर ये बिल गेट्स नहीं होगा तो ये अपने आप में एक रुपया लेके राजा है यार, समझ रहे हो ना दुनिया का। तो यहां से कंपेयर कर दो, तो कंपेयर करने के बाद जो इलेक्ट्रिक फील्ड ई आ जाएगी that is the K P और आर, ये आर था, आर का स्क्वायर मतलब आर की पावर थ्री। तो यहां से प्रोपोर्शनलिटी कंपेयर कर लो, E is proportional to E, E is proportional to P and E is also proportional to R की पावर माइनस थ्री, क्योंकि के कांस्टेंट है, मतलब डी ऑप्शन सही है, बराबर है।